हाय SEJAL, आज मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ। जानना चाहती हो क्यों? आज सुबह जब मैं उठा तो मैंने देखा कि मेरे एक फ्रेंड्स ग्रुप पर सौ से ऊपर मैसेजेस थे और काफ़ी मैसेजेस में मुझे टैग किया गया था। एट फर्स्ट I thought किसी को तुम मिल गई और वो मुझे नोटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। That was wishful thinking of course. Reality में हो रहा था ये कि किसी एक दोस्त ने मेरा ये पॉडकास्ट शेयर किया और पूरी रात सब लोग बैठकर मेरा मजाक उड़ा रहे थे। Yup, and that's okay. I am sure उन्होंने सुना भी नहीं होगा, which is fine, क्योंकि वो मेरी ऑडियंस नहीं है। इस केस में तो मेरी असली ऑडियंस तो सिर्फ तुम हो SEJAL। बस तुम तक ये बात पहुंच जाए तो ये सब शोर से डील कर लूंगा मैं। लेकिन हाँ, शोर ने मुझे चुप कराने की कोशिश बढ़िया करी। किसी ने कहा कि ये तो एकदम होपलेस ड्रीम है तुम्हारा। किसी ने कहा कि गिमिक लगता है कि तुम हो ही नहीं। और एक ने बढ़िया आइडिया दिया कि मैं तुम्हें इंस्टाग्राम पर क्यों नहीं ढूंढ रहा। फिर किसी और ने इंस्टाग्राम पर जाकर अलग-अलग SEJAL की प्रोफाइल शेयर करनी शुरू करी। And and I would be lying if I said कि मैंने कुछ स्क्रीनशॉट्स पर नज़र नहीं मारी, but only for the first couple, I swear. अगर इन सब ने अभी तक ये कहानी सुनी होती तो उन्हें समझ आता कि मैं क्यों तुम्हारा ऐसे पता नहीं लगवा रहा। Oh, and then one friend really went for the kill. उसने कहा, what if तुम तक ये बात पहुंच चुकी है और तुम मुझे कांटेक्ट नहीं करना चाहती। उसका पॉइंट ठीक है, क्योंकि यही तो पॉइंट था हमारी उस रात की कहानी का। Maybe it is true, right? And that's okay too. वो तुम्हारा डिसीजन है। मेरा काम है तुम तक ये बात पहुंचाने का। अगर तुम्हें ये बात अच्छी नहीं लगी, अगर तुम्हें ये मैं अच्छा नहीं लगा, तो वो सितम भी सह लेंगे हम। <laughs> बस ये नहीं सह सकेंगे कि कोशिश नहीं करी। बस ये नहीं सह सकेंगे कि कोशिश नहीं करी। <laughs> देखा, इस होपलेस बात में भी होप ढूंढ ली। सो आज है थर्सडे, सिर्फ दो दिन बचे हैं तुम्हारे पास, आई I mean mean, मेरे पास। रोज रात को काम करता हूं अपना पेट भरने के लिए। रोज दिन में दिल्ली की सैर करता हूं तुम्हारी एक झलक के लिए। चार दिन हो गए हैं और अभी तक कुछ हासिल नहीं किया है मैंने।
फिर भी अच्छे मूड में हो। जानना चाहती हो क्यों? वेल, आज सुबह उस ग्रुप चैट में किसी ने एक और बात लिखी थी। एक सवाल पूछा था मुझसे कि how do I know कि उस रात तुम मुझमें इंटरेस्टेड भी थी कि नहीं? What if it was all just platonic fun? And that question, Sejal, contributed to this good mood. क्यों? <laughs> अब इस क्यों के जवाब से मिलने के लिए आगे की कहानी सुनानी पड़ेगी, राइट? ओके। तो आखिरी सीन जिसमें मैंने पॉज किया था वो था जब वो अरेंज मीटअप वाली लड़की हमारी तरफ चल के आ रही थी, राइट? सो अनपॉज, वो अभी भी चलती हुई आ रही है और तुम मुझसे एक सवाल पूछती हो, did you like her? मैंने विस्पर किया कि नहीं। क्या वो जानती है ये बात? तुमने पूछा। मैंने कहा not yet. And then you did something I did not expect Sejal. तुमने मेरा हाथ पकड़ा और मुड़कर मेरी छाती पर अपना सिर रख दिया। इस टर्न ऑफ इवेंट्स से मुझे तो शौक हुआ ही, लेकिन मोर इम्पॉर्टेंटली वो अरेंज वाली भी शौक हो गई और उसने रास्ते में ही टर्न लिया और शादी वाले एरिया में चली गई। Why did you do that? मैंने तुमसे पूछा as you left my hand. And yes, ये एक सवाल से मैं दो बातें पूछ रहा था कि तुमने ये क्यों किया और तुमने मेरा हाथ पकड़कर क्यों छोड़ा। Sejal, I can say this now, अगर नहीं पकड़ती तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन पकड़ के छोड़ दिया, उसकी वजह से अब मैं इतनी बड़ी प्रॉब्लम में हूँ। और फिर तुमने मुझे बताया कि ये तुम्हारा पहला ऑकवर्ड अरेंज्ड इनकाउंटर नहीं था। And then you gave me the bottle to take a shot. मैंने तो अपना शॉट ले लिया और फिर वापस तुम्हें बॉटल दी, क्योंकि हम दोनों ने अभी एक पर्सनल डिटेल रिवील कर दी about being part of the arranged system. I think now the score was four three, जिसमें मैं अभी भी हार रहा था। ये arrange drama by the way काफ़ी इनकन्वीनियंट था, but I felt good about how quickly we recovered from it. लेकिन आफ्टर ऑल ऑफ दिस, मैं तो ये अनएक्सपेक्टेड और अनवांटेड गेस्ट अपीयरेंसेस को अवॉइड करना चाहता था। तो मैंने इस रीज़न से सजेस्ट किया कि क्यों ना हम किसी और जगह चलें फॉर सम प्राइवेसी। और सेजल, तुम्हारे चेहरे पर एक्सप्रेशन देखकर मुझे समझ आया कि मैंने तो ज़्यादा ही फॉरवर्ड बात कर दी है। I was immediately embarrassed, ready to apologize and walk away even.
लकीली तुम्हें मेरी इस गलती के पीछे छुपी नादानी दिख गई और तुमने कहा and by privacy you mean कि जहाँ हमें हमारा ये वॉकिंग टॉकिंग पास्ट बॉदर नहीं करेगा right <laughs> you read my mind exactly no more no less and I hope कि ये कनेक्शन म्यूचुअल है, कि मैं जो ये सब कर रहा हूँ that that you would be okay with all this कि तुम सच में इस जो है हमारे बीच, कि तुम इसे ख़त्म नहीं करना चाहती हो, कि तुम भी मेरे बारे में सोच रही हो इन पिछले पाँच दिनों से। I mean if you are then why haven't you reached out? क्यों हूँ मैं यहाँ अकेला इसमें? <laughs> ओके नो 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 ये ट्रेन ऑफ़ थॉट सीधा खाई में गिरेगी। I don't know कि तुम्हारी लाइफ में क्या चल रहा है। I mean for all I know तुम तो वो दस दिन का विपासना कर रही हो। और जब तक ये सुनोगे आई बी सात समंदर पार। ये इनसिक्योरिटीज बड़ी अटेंशन सीकिंग होती हैं right okay reset let's get back to the game so तुम्हें हमसे दो फ्लोर ऊपर एक बालकनी दिखी खाली। You put your hand out and you asked me चलें? And I like a dumb idiot staring at you said कहाँ? You pointed to the balcony and you said बड़े अंदाज से, तारों की छाव में। <laughs> मैं तुम्हारे इस वेडिंग थीम जोक पर हंसने लगा which was helpful क्योंकि उसी सेकंड तुमने मेरा हाथ पकड़ा और भगा कर ले चली मुझे ऊपर उस बालकनी में। SEJAL पहली बार जब तुमने हाथ पकड़ा था ऑलरेडी उस फीलिंग को भूलना मुश्किल होने वाला था मेरे लिए। लेकिन अब ये दूसरी बार के बाद नामुमकिन। इनफैक्ट मेरी लाइफ अब दो हिस्सों में बटी है। तुम्हारा हाथ पकड़ने से पहले और पकड़ने के बाद। Before Sejal and after Sejal. And I don't care for B S any more anyway balcony में पहुंचकर हमने नोटिस किया कि वहाँ से तो क्लियर व्यू है मंडप का और शादी शुरू होने वाली है। तो मैंने पास पड़ी दो चेयर्स खोली और हम वहाँ बैठ गए।
अब टाइम हो गया है करीब रात के तीन बजे और हम दोनों अब थोड़ा टिप्सी तो हो गए हैं और सरप्राइजिंगली मेरी फ्लर्टिंग गेम स्ट्रांग चल रही है। We're talking about movies we love or don't love, since we could be lying, favorite songs, favorite breakfasts, what sports we played in school. It एक ईज थी तुम्हारे साथ बात करने की SEJAL because you made me feel like it's like it's okay to try and fail कि तुम भागकर नहीं चली जाओगी अगर मैं कोई बेकार सा जोक मारूँगा या कोई अनइंटेलेक्चुअल बात कर दूँगा। अब स्कोर हो गया था करीब four all because you accidentally mentioned that you had two sisters. और अब बस एक पर्सनल डिटेल दूर थी हम में से एक की जीत। एंड राइट then फेरे शुरू हो गए। हमारे नहीं, <laughs> जिनकी शादी थी उनके। You said, all right, final question, sudden death. Tell the truth and you lose. Resist telling the truth and you win. So I said, okay, अगर मैं जीत गया तो मुझे क्या मिलेगा? And you said, I don't think you will. मैंने पूछा क्यों? और तुमने कहा क्योंकि सच बोलने का इनाम कहाँ बताया है मैंने। So I said, okay, tell me. And then you said, अगर तुमने सच कहा, then I'll kiss you. Yeah. Now do you see why I'm in a good mood? कि क्यों मुझे भरोसा है अपनी इन फीलिंग्स पर? और अब मेरा आप सब सुनने वालों के लिए एक सवाल है। जब जवाब देने का इनाम ऐसा है तो सोचो सवाल कैसा होगा।